नमस्कार में रीमा पिसाद इस वक्क की सबसे बड़ी खबर हिमाचर प्रदेश के प्रूरगसीम जैरान्ठाकूर ने दावा किया है की कॉंगरेस सरकार के पास बहुमत नहीं है, यानि सरकार के उपर खत्रा है जैरान खाकुर ने दावा ये किया है कि कॉंग्रेस के कई विधायक उनके संपर्ख में हैं वहीं दाज्ची सभाचुनाव के दौरान कॉंग्रेस के आज से नौ विधायकों के क्रॉस मोटिंग की आशंका जाहिर की जारिये से में फुल 68 सीटों के विधान सभा में कॉंग्रेस अल्प मत में आ सकती है और यही वज़ा है कि सूत्रों के मताबिक बीजेपी और विश्वास प्रसाव ला सकती है इसकी पूरी तैयारी हो चुकी है शाम चार बज़े के बाद से किसी भी वक्त ये तस्वीरे साफ हो जाएगी कि राजिस सभा किसने यहां से वो सीट हासिल की क्योंकि अगर क्रॉस वोटिंग होती है तो ये सीट बीजेपी के पाले में और सिर्फ ये सीट नहीं बलकि सीदे सीदे हेमाचर प्रदेश में मौझूदा सिर्कार की उपर ही खत्रा माना जा रहा है जाराम ठाकुर इस वक्त हमारे साथ मौझूद है और बड़ा दावा किया इनोंने की सरकार अल्प मत में है सर क्या आधार आपके दाविद है मैं इस बात को कह रहा हूँ जब आज फाइनेशल विल पर वोटिंग हुई तो जब हमने डिविजन मांगा उससे पहले ही वाइस वोट के अधार पर स्पीकर ने हौसी अर्ज़न कर दिया और हौस अर्ज़न करने का मतलब है कि सरकार के पास बहुमत नहीं है और ऐसे में वर्तबान सरकार को सत्ता में रहने का कोई अधिकार दी जब उनके पास मेंडेट नहीं है क्या वाकई वहां पर कुछ बुगाहट है सरकार को लेकर बिल्कुल अभी बीजेपी नतीजों का इंज़़ार कर रही है और बीजेपी के सुत्रों ने दो तीन बातें बताई जो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा सबसे पहला यह कि वहां बजट का सत्र चल रहा है अगर 9-10 विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की है अगर अगर उन्होंने कॉंग्रेस के कैंडिडेट के खिलाफ अलग वोट दिया है इसका मतलब है कि कॉंग्रेस अब वहां अल्पमत में आ गई है तो बजट सत्र में अगर बजट पेश करने के दोरान अगर बजट के गिरता है अगर बजट पास नहीं करवा पाती है सरकार इसका मतलब है वो आटोमेटिकली वो अल्पमत उनका साभीत हो जागा कि सदर में बहुमत नहीं है और दूसरा बीजेपी के पास जो विकल्प है वह विश्वास प्रस्ताव का क्योंकि नौ-दस विधायक यहां पर उनके खिलाफ अगर वोट दे रहा है तो यह नौ-दस विधायक क्या उनके साथ सदन के अंदर आएंगे विधान सभा के अंदर तो लिए चलूँगी राचंदर शर्मा मेरे सयोगी जुड़ चुके मैरोन आपका भी रोख करूँगी राचंदर सबसे पहले तो यह बताए कि अगर पार्टी के हिमालचर प्रदेश के लिहास से बीजेपी के अगर बड़े और कदावर चेहरा पूर्व सियम अगर यह बयान देते हैं कि दावा करते हैं कि सरकार वहां पे गिर सकती है अल्पमत में सरकार है और यह दावा इस आधार पे की आठ से नौ विधायक जो है वो क्रॉस वोटिंग करने वाले हैं कॉंग्रस पार्टी के क्या सच्चाई क्या आधार क्या किसी से आपकी बाक्शीत हो पाई है बिल्कुल अब देखना ये होगा कि जैराम ठाकूर के दावे में कितना दम है क्यूंकि विधान सवा में इसे पहले जो कटोती प्रस्ताव के ओपर चर्चा का जवाब सौस्थे मंत्री दे रहे थे और उसके दोरान ये सारिस्थिती उत्पन हुई ध्वनी मत के स्पिकर की त भोजना अवकास के लिए स्थगित कर दी गई उसके बाद अब नेता प्रतिपक्ष का दावा है कि सरकार अल्पमत में है सत्ता पक्ष की तरफ से भी जो कुछ विधायक बैटे हुए हैँ वो सरकार के साथ नहीं है कॉंग्रेस के कुछ विधायक सरकार के साथ नहीं है और ऐसे में वो वित विदेयक विदानसवा में वित विदेयक के समर्थन में नहीं उतरेंगे और अगर वित विदेयक के समर्थन गिर जाता है तो फिर सरकार के ओपर संकट आ जाता है और इसी दिशा में भाजपा आगे की आगे बढ़ने की कोशिश हीमाचल विदानसवा में कर रही थी अब देखना होगा कि भोजनाव कास के बाद जो कारवाई शुरू होगी उसमें अब क्या रुख विपक्ष का रहता है मतलब आप ये संकेत दे रहे हैं कि एक से दो घंटे में तस्वीर और भी साफ हो जानी में सिध्य अपने सेयोगी अरुन सिंकारो करूंगे क्या इन सारी चीजों को संभालने के लिए हिमाचर प्रदेश को लेकर कोई कवायत की जा रही है क्या जो सिनियर लिडर्शिप है कॉंगर्स पार्टी की देखें कॉंगर्स पार्टी ये कह रही कि उसकी सरकार वहाँ पर स्थाइट तो उसके अंदर है अभी सरकार है वहाँ पर बहुमत भी सरकार के पास उसकी वज़य है राज्य सभा चुनाओं में आप एक पार्टी के तोर पर विप जारी नहीं कर सकते हैं सदसे चाहे तो विपक्षी खेमे के उमिदवार को वोट दे सकते हैं लेकिन जब विधान सभा के अंदर वहुबत परिच्छन होता है तो आपको अपने दल की सीमा के अंदर बधा होन परता है विप जारी होता है अगर वहां पर आप क्रॉस वोटिंग करते हैं तो आपकी सदस्ता जा सकती है उसके पहले दल बीदल कानून के तहत आपको अच्छी खासी संख्याम विधायक तोड़ने पड़ेंगे जितने विधायक का मानना है कि बीजेपी के संपर्क में न ला सकती है तो क्या ये विधायक जाकर विधान सभा में भी अपनी पार्टी खिलाफ वोट करेंगे ये बड़ा सवाल होगा अभिश्वास प्रस्ताव जरूर ला सकते है जैरान ठाकूर विपक्ष ला सकता विविधान सभा का सत्र वो चल रहा है लेकिन कॉंग्रेस इस ब तर्बलिन्स के अंदर लाया जा सके। खुलकर ये बयान दे रहें, दावा कर रहें, तो अंदर खाने चल क्या आगा है। खुलकर वोट कर रहें, तो पार्टी इसके पहले कॉंग्रेस आला कमान उनके खिलाफ करें। हो सकता है कि सदन के अंदर उनको बहुमत साबीत करने के लिए उनको सामने आना पड़े। तो अगर पार्टी अब तो उनके लिए एक तरफ कुवा है, दूसरी तरफ खाई है। अगर वो खुलकर साथ नहीं देंगे बीजेपी का अगर आने वाले दिनों में, तो कॉंग्रेस आला कमान उनके कारवाई करेगा। तो यह मुझे लगता है कि अब मुझे लगता है आगे कुवा पिछे खाई वाली सिति वहां के कॉंग्रेस सरकार के पास हो गई है। इंधार कर रहे हैं नतीजों का लेकिन उनको लग रहा है सब सरकार वो अपने ही बोच से गिर जाएगी बीजेपी को कुछ नहीं करना पड़ेगा। चीक है आपने जो कहा उसे संकेत यहीं मिल रहा है कि कुछ राउंड तक बाते हो चुकी है मैं थोड़ा इंतजार करना होगा लेकिन एक बयान इस वक्त सुन्वाना बहुत जरूरी है सुक्वंदर सुन सिकू को सुनिया पे ले मेरा मानना है कि हमारे 40 बधायक थे अगर कोई बिका नहीं होगा तो हमें 40 के 40 बोट आएंगे निश्ची तोर पर मेरा यह मानना है कि कॉंग्रेस की विचार धारा और हाथ के निशान पर जो चुनकर आए हैं उन लोगों ने पार्टी को बोट डाला होगा पार्टी के परत शिम्ला का रुख एक बार फिर से मैं करूं कि राजेंदर शर्मा मेरे सयूगी वहां से बने हुए राजेंदर मेरे सयूगी अरुन सिंग डिली से बता रहे हैं कि अभी उस तरीके से कॉंग्रेस पार्टी परिशान नहीं है कुछ बातों का उन्होंने जिकर भी किया जो की समधानी कलेजे से है भी लेकिन हम मौझूदाई सिती में हम देखते भी हैं कि कई बार नियम बदल भी जाते हैं तो आप जरा नाम लेकि अगर बता सकते हैं कि वो कौन-कौन से वधायक है जो की बागी बंडे हैं जिनके तेवर में कुछ तलखिया भी है और वो पाला बद किसकी सरकार होगी किसकी नहीं वो इसी के उपर होगी कि राज्यसभा में कितने कॉंग्रेस के विधायकों ने क्रॉस वोट किया है क्यूंकि एक बात इन्होंने बहुत सही कही कि आगे कुआ पीछे खाई वाली स्थीति अब उन विधायकों के पास है या ना इधर जा सकते हैं सपस्तोर पर ना उधर जा सकते हैं क्यूंकि हिमाचल प्रदेश में चार साल अभी वर्तमान सरकार का टैन्योर है और ऐसे में अब खुल कर क्यूंकि राज्यसभा में जो पार्टी के पोलिंग एजेंट है उनको वोट दिखाना होता है तो ऐसे में जैसे ही रिजल्ट आएगा वैसे ही उन विधायकों के नाम भी उजागर हो जाएंगे जिन्होंने क्रॉस बोट किया है और बड़ी बात मैं फिर कह रहा हूं कि अब यही देखना होगा कि नेता प्रतिपक्ष जैराम ठाकुर की तरब से जो दावे किये जा रहे हैं उनमें कितना दम है जो यह क्योंकि अभी बड़ी बात यह है कि बजट अभी पास होना है लेकिन भाजपा जल्दी से जल्दी चाह रही है कि जितने जल्दी हो सके उत्रप्रदेश का एक हवाला देती हूँ वहां पे क्या कुछ हुआ वहां समाजबादी पार्टी के विधायक अगर अपना टेवर ब के इस सेचाव को बता दूं क्या हो रहा है माजब प्रदेश में राचिस सभा चुनाओं को लेकर सप्ャूत को सेस्पंज नहीं हैं सरकार को लेकर सप्पें क्या सुकु सरकार बग ज्यानी है या सरकार किस तर पे कोई ऐसी हल चल जिसमें बी ज отдель सीडे सीटे दावा कर रही ह कि अल्पमत में हैं सुखु सरकार इस वक्त की सब्से बड़ी कबर माप दर्शिकों को बता रहे हैं हेमाचल प्रदेश जहां की सीटे 68 सीटे कॉंग्रेस पार्टी के पास 40 सीटे हैं बीजेपी के पास 25 सीटे और इसमें दावा बीजेपी के तरफ से ये किया जा रहा कि आठ से नौव विधायक जो हैं वो कॉंग्रेस पार्टी के तूट सकते हैं तीन नर्दलिये भी हैं तो अगर ये आंकड़े आप अगर बीजेपी के एंगर से जोड़ कर देखेंगे तो ये आंकड़ा 35 यानि बहुमत के आंकड़े तक पहुसता है लेकिन क्या ये प्लानिंग आज की है या बहुत पहले से इस तरीकी की कवायच चल ड़ी थी राज्य सभा चुनाओ के बहाने ही अब जो सिती बन गई है वो ये कि सुखु सरकार की सिहत पे खत्रा है जैराम ठाकुर की बाते भी उनका कहना था कि अब उनकी स्थिती ये हो गई है कि आगे कुआ पीछे खाई अगर वो नहीं भी अगर क्रॉस वोटिंग करते हैं और उसके बाद वो चाहते कि सरकार का हिस्सा रहे तो ये संभाव है ही नहीं जैराम ठाकुर को सुनिए दावा क्या किया है जैराम ठाकुर इस वक्त हमारे साथ मौजूद है और बड़ा दावा किया है इनोंने की सरकार अल्प मत में है सरक्या आधार आपके दावे नहीं चलेगी मैं इस बात को कह रहा हूँ जब आज फाइनेशल विल पर वोटिंग हुई तो जब हमने डिविजन मांगा उससे पहले ही वाइस वोट के दार पर स्पीकर ने हौसी अर्जन कर दिया और हौस अर्जन करने का मतलब है कि सरकार के पास बहुमत नहीं है और ऐसे में वर्तबान सरकार को सत्ता में रहने का कोई अधिकार नी जब उनके पास मेंडेट नहीं है मैं सिधे अपने सेविगी अमिताब सिनहा का रोक करती हूँ अमिताब जी ये छोटा प्रदेश है इस बात का तो हम जिकर करें मात्र अर्स्ट सीटे है हिमाचल प्रदेश में लेकिन जब कॉंग्रेस पार्टी अगर काउंट करने बैठती है तो एक हिमाचल प्रदेश को भी दिखाती है कि हाँ इस प्रदेश में भी हमारी सरकार है अगर यहां की सरकार पे कुछ है इस तरीके का असर होता है वो भी लोग सभा चुनाव की सरगर्णियों के पीछ में किस तरीके से इसका असर होगा प्रदानमंत्री मोधी और बिजेपी का एक ही एजंडा है कि ज्यादा सीटें ज्याद अगर गिरने के आसार नजर आने लगे हैं तो ऐसे में पूरे देश में क्या संदेश जाएगा कि कॉंगरेस अपनी सरकारे भी संभाल नहीं पा रही है तो मुझे लगता है कि कॉंगरेस के मिस गवर्नेंस को लेकर बीजेपी हाईलाइट करेगी और दूसरा एक और राजी जो कॉंगरेस के पास पूर्ण बहुमत के साथ आया था वो राजी गिरता देखके ये भी साबित हो जागा है कि कॉंगरेस के लोग अपने राजियों क ठीक से चला नहीं पा रहे हैं तो मुझे लगता है कि दो विकल्ब जो बीजेपी सोच रही है कि उन्हें मेहनत नहीं करनी पड़ेगी हिमाचल में ज्यादा सरकार अपने बहुत से गिर जाएगी उसे पहला है जो अपने राजियंदर ने बताया कि पहला कि बजट सच चल मैं आप सारुख करूँ इससे पहले बड़ी खबर बीजेपी के राजिस सभा पुतियाशी हर्श महाजन का बड़ा दवा हर्श महाजन का दवा क्या है वो हम आपको बताते हैं कॉंग्रेस के कई विधाईकों ने क्रॉस वोटिंग कर दी है इस बख की सबसे बड़ी खबर जो हम आपको ड़ाची सभा के उमीदबा रहे हैं हर्श महाजन उनके दावे के बार में बता रहे हैं उनका कहना है कि कॉंग्रेस के कई विधाईकों ने क्रॉस वोटिंग कर दी है हमार साथ हर्श महाजन है जिनोंने इस सर्दी में तपिश आज तो बहुत ज़ादा बढ़ा दी है आपने जो अभी थोड़ी दिर पहले बयान दिया इसके माईने हम क्या समझे कि कुछ विधाईकों को आपने ग्रूम किया है तो ये खेल आपने कर दिया है नहीं ऐसे है कि कौंगरिस के बढ़ाय का है और विताड़ी साल से मैं कौंगरिस में था पिछ्टी विधान साभा के इलेक्शन से पहले मैं बीजेपी में आ गया और वर्किंग प्रेजिडेंट था उस टाइम कौंगरिस का तो इनके कारेशाली में जो गड़वड चल रही थी उसको देखके मैंने बीजेपी में स्वीच ओपर कर लिया था और ये सच बात है कि जो अभी नए विधायक आए हैं बहुत और पराणे विधायक भी हैं जब मैं कौंगरिस में था तो मेरी उनके साथ उनको जी थे हमारे संझेवस्ति थे हमारे साथ श्कलानी जी थे नान से सुलंकी जी और ऐसे भी बहुत भूत विधायक है तो आज सुफना तो यह आ रही है कि कम दो तो आप लेकर गए 25 और 9 का अंकड़ा हो गया 34 तो टाइ हो गया तो टाइ हो गया तो आपसे पुष्टी कर रहे हैं क्या ऐसा है नहीं मैं तो पांच बजी बता सकूंगा जब रिजल्ट आएगा तो तब देखेंगे क्या होता है फिर से यही मैं आपसे सवाल लेना मुख्य मंतरी का ब्यान हमें तो ऐसा लग रहा है कि जिस तरह से उन्होंने कहा कि शायद क्रॉस वोटिंग होई है ऐसा लग रहा है होई होगी तब ही बोले हो और मैं समझता हूँ कि सरकार से भी बहुत विदायक नराज है सरकार की कारेशाली से और मेरे से बात भी होई ही उनकी तो उन्हें ने साफ साफ यह कहा कि हम इस सरकार को तो बोड़ देंगे नहीं तो कर ऐसी बात होगी तो फिर हो सकता क्रॉस वोटिंग की बात सचो क्रॉस वोटिंग सर होई तो नहीं पर करवाई होगी यह कह रहे हैं सब आपको कह रहे हैं नहीं मैं तो ऐसा वोटर सब के बास गया तो क्रॉस वोटिंग हुई है करवाई गई है ये मेरे सयोगी पूछ रहे थे लेकिन मैं सी दे एक और सयोगी का रोख करूँगी शिमला से मेरे साथ राजजंद्र जुड़े वे राजजंद्र दो बड़े चेहरों का एक राजजसभा जो मिद्वार है उनका दावा आ गया जैराम धाकुर पहले सी कह रहे सरकार की उपर खत्रा है और जो अंदर खाने की खबर है वो ये भी मिलने लगी है कि कॉंग्रेस के कुछ विधाईकों ने क्रॉस वोटिंग की है क्या इस बात की पुष्टी हो गई है पुष्टी तो अभी नहीं की जा सकती लेकिन कुछ देर पहले हम जब चर्चा कर रहे थी कि कौन कौन से नाम हो सकते हैं कॉंग्रेस से जिनको मैंने धरातल से फर्ष से अर्ष तक पहुंचाया है और वो लोग मेरा समर्थन करेंगी ये दावा भी हर्ष महाजन की तरब से किया गया ऑन कैमरा तो ये वो नाम है जो क्रॉस वोटिंग में शामिल हो सकते हैं ठीक है मैं आपका रुख करूं लेकिन अपने दर्शकों को इस वक्त की सबसे बड़ी ख़बर बता दूँ हिमाजचल प्रदेश में सरकार के उपर खत्रा सरकार अल्प मत में ये बीजे पी के दावा है जहराम ठाकुर दावा कर चुके हैं इसके अलावा भी दावा किया गय हिमाजचल में सुखो सरकार पर खत्रा अव विश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी में बीजे पी और ये तैयारी आज की नहीं है ये तैयारी बीते कुस दिनों से चल रही थी कि सिर्फ राजजी सभा टिकेट पे उमिदवारी पे फोकस नहीं था बीजे पी का सीधे पी नहीं है लेकिन यहां पे अब सब कुछ ऐसे तरीके से हो रहा है जिसमें अब संकेत मिलना शुरू हो गया कि कभी भी किसी विवक्त कुछ भी हो सकता है दिखे मैंने दो बाते पहले कहीं कि बीजे पी इंतजार कर रही है कि नतीजे क्या होते हैं बीजे पे उसके आद जो सबसे बड़ा बीजे पी इंतजार कर रही है वहीं कि सरकार के पास कितने वोट हैं और मैंने पहले बी बोला था कि बीजे पी पी के पास एक अविश्वास प्रस्ताव का आप्शन विकल्प खुला हुआ है तो पहला बजट में सरकार स्वता गिर जाए दूसरा विश्वास प्रस्ता हो जाए और कॉंग्रेस के उन विधायकों के लिए जो जिन्होंने क्रॉस वोटिंग किये हैं उसके लिए मैंने पहले भी बूला था आगे कुवाँ पीछे खाई है क्योंकि अगर वो क्रॉस वोटिंग करके अगर निकल भी जाते हैं तो आला कामान हो सकता है उन नौ लोगों में से चार पांज लोगों की खिलाफ कारवाई कर दे कुछ चार पांज लोगों को छोड़ दे ताकि उनका बहुमत बना रहे तो उसमें तो राजदीती हो गई इधायकों का वोटिंग करना ये बता रहा है कि कितनी मुश्किल में है वहां की सुखु सरकार और मैं चाहूंगा कि वहां राजिंदर मौजूद है शिमला में राजिंदर एक सवाल मैं आपसे करना चाहूंगा किया यह रोडू की लडाई है क्या जी बिलकुल हौली लौज की लडाई हम कह सकते हैं पहले ही दिन से जब कॉंग्रेस सरकार बनी थी तो उस वक्त जब कॉंग्रेस के प्रभारी यहां पर आये थे राजीव शुकला और उनके साथ बुपेश भगेल यहां पर पहुँचे थे तो उस वक्त जो असपश तोर पर दो कॉंग्रेस के बड़े प्रेशर गुरुप दिख रहे थे पहला प्रेशर गुरुप बरतमान मुख्यमंत्री ठाको सुख विंदर सिंग के साथ था और दूसरा प्रेशर गुप रानी प्रतिभा सिंग जो की बरतमान में सांसद हैं हौली लौज से हैं पूर मुख् परिस्तिती की बात करें तो भाजपा के पास दो एक सबसे बड़ा चैलेंज है कि अगर अगर हम इमेजनरी नंबर लेकर चलते हैं अगर मालो दस लोगों ने 11 विधायकों ने 10 विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की गए तो उनकी सदस्यता को कैसे बचाया जाए और उनकी सद हमाचल प्रदेश में सरकार के उपर खत्रा लेकिन ये दावा ये दलीले किस के तरफ से ये बीजेपी के सीनियर लीडर्स की तरफ से मैं सबसे पहले जैराम ठाकूर का वो बयान सुनवाती हूं जिस बयान के आधार पर ये बड़ी बाते आप दर्शकों के सामने हम कह रहे जब आज फाइनेशल विल पर वोटिंग हुई तो जब हमने डिविजन मांगा उससे पहले ही वोईस वोट के अधार पर स्पीकर ने हौसी अटजन कर दिया और हौस अटजन करने का मतलब है कि सरकार के पास बहुमत नहीं है और ऐसे में वर्तमान सरकार को सत्ता में रहने क कोई अधिकार नी जब उनके पास मेंडेट नहीं है तो एक के बाद एक बड़े दावे किये जा रहा है मैं सीधे अपने सेयोगी आरून सिंग का रोख करूंगे आरून अकर ये मान के हम चले कुछ देर के लिए कि बाके बीजेपी ने सारा गेम सेट कर लिया यानि विदा सकता है यानि हिमाचल प्रदेश में सरकार को बचा सकता है कौन-कौन विदायक खिलाब वोटिंग की है अगर उनको डिस्क्वालिफाई कर देते हैं आनन फानन में जो कि स्पीकर का अधिकार है वो कर सकते हैं तो हाउस की स्टेंथ कम हो जाएगी और जब हाउस की स्टेंथ कम हो जाती है तो बहुमत का आकड़ा भी कम हो जाएगा कौंग्रेस के मुफीद हो जाएगा और जाधा क्यूंकि अगर वोट डिस्कौइफाई हो गए उनको डिस्कौइफाई कर दिया गया तो वोट बीजेपी को तो नहीं मिलेंगे लेकिन कौंग्रेस से भले वो चले जाएंगे बहुमत का आकड़ा भी कम हो जाएगा तो कौं कई के पास क्या प्लानिंग थी प्लान वी क्या था तो क्या इस तरीके से हिमाचल में यह स्थिति नहीं अपना सकते हैं कि रुजरों ढुड़ और सरकार बचा लेगा उनके पास बहुमत है जिसका दावा किया उसको साबित किया यहाँ पर उम्मीद है बईजेपी को कि Congress से लोग तूटएंगे Congress को लोग cross vote करेंगे Congress के लोग हमारे पास आएंगे अभी वो आए हैं कि नहीं यह स्तिति साप नहीं है उसमें से कितने उपर कारवाई हो सकती है इस्तिति साप नहीं है क्योंकि अब विश्वास प्रस्ताउड जब सदन में आएगा उसके पहले स्पीकर की भूमिका बहुत महत्वपूल होती है वो कितने दिन का समय देते हैं विश्वास प्रस्ताउड साबित करने के लिए अगर अब विश्वास प्रस्ता वाता है तो मुख्यमंत्री कितने दिन का समय देते हैं सदन के पटल पर वो अपना विश्वास मत हासिल करें वह बहुत कुछ टेक्निकल पॉइंट्स अभी उसमें हैं लेकिन पांच बजे ये तो साफ हो जाएगा कि कॉ जेपी के पक्ष में वोट दिया है तो मैं बार बार कहा रहा हूं साथ से आठ विधायक अगर वोट देंगे तभी जाकर के हर्स महाजन जीत सकते हैं यानि भारती जन्ता पार्टी के केंड़ेट तभी जीत सकता है जब साथ से आठ विधायक के क्रॉस वोटिंग करें और एक बार जब कॉंग्रेस को ये पता चल जाए कि क्रॉस वोटिंग किनों नी की है उसके बाद उनके पास आप्शन हो जाता विदान सवाद देक्ष है पार्टी है गर उनके उपर कारवाई करती है हाउस की स्टिंथ कम होती है तो बहुमत किसके लिए सावित करना असान होगा या नहीं कर पाएंगे ये बहुत दूर की अभी बात है अभी फिलाल पांच बजे का इंतजार करना चाहिए हमें जो गुजरने वाला हरपल है वो हिमालचल प्रदेश के लिए कोई बड़ी बात लेकर आ रहा है मैं सीधे अपने सयोगी राचिंद्र का रोख करूंगी शिमला में है और शिमला से हर विदायकों पे नजर इसलिए बनाए हुए है क्योंकि उन्हें पता है कि शायर विदाय शुरू कर देंगे कि क्रॉस वोटिंग हुई है लेकिन क्या ये क्रॉस वोटिंग इस तरीके से है कि आगे चलकर ये पाला भी बदल ले अब बिल्कुल मैं इससे पहले हिमाचल विधान सबा का गणित आपको थोड़ा बताना चाहूंगा 25 विधायक भाजपा के पास हैं 3 विधायक निर्दलिये हैं और 40 विधायक कॉंग्रिस के पास हैं अगर साथ से अधिक विधायक रोच बोट करते हैं तो फिर सरकार के ऊपर खत्रा हो सकता है भाजपा जो दावे कर रही है नेता परितपक जैराम जो दावे कर रहे हैं उनको कुछ हद तक हम मान सकते हैं लेकिन उस थिती में भी स्पिकर की भूमिका बहुत एहम हो जाती है अगर भाजपा की तरफ से विश्वास प्रस्ताव लाया भी जाता है और स्पिकर की तरफ से सदस्यता रद कर दी जाती है या उनके वोट मान्य नहीं किये जाती है उस थिती में भी कॉंग्रेस की सरकार से तो ऐसे में भाज़पा के लिए जो दावे भाजपा की तरप से किये जा रहे हैं काफी कठीर है सरकार को अल्फ होती है अगर सदस्यता रदभी होती है दुबारा से बाई लेक्षिन ही वाचल प्रदेश्में ऐते हैं तो इस चीज की समभावनाइ भी कम रहती हैं कि जो तमाम बिदायक मालो दस बिदायकों का रेजिगनेशन भी होता है या सदस्य तरद होती है दस के दस भाजपा के जीत कराएंगे ये स्थीती भी बहुत मुश्किल है तो नहीं है कि ये होने जा रहा है कि उपचुनाओ हो जाए ऐसी संभावना दिखनी रही है लेकिन मैं इस वक्त सबसे बड़ी बाते बताऊं अपने दर्शिकों को कि हिमाचल प्रदेश में जो कुछ हो रहा है उसे संकित ये मिलना है कि शायद संभावत तो वहाँ पे सरकार के उपर खत्रा है ये ऐसा बीचेपी के लीडर्स का दावा है लेकिन सुक्वंदर सिंग सुखू क्या कह रहें जरा मुनको सुढ़िए एक पर फिर से मेरा मानना है कि हमारे 40 विधायक थे अगर कोई बिका नहीं होगा तो हमें 40 के 40 बोट आएंगे निश्ची तोर पर मेरा ये मानना है कि कांगरेस की विचार धारा और हाथ के निशान पर जो चुनकर आए हैं उन लोगों ने पार्टी को बोट डाला होगा पार्टी के परतयाशी को बोट डाला होगा तो अभी तक तो हम शाम को कांटी है तभी कुछ बोल सकते हैं लेकिन मेरा मानना है कि कांगरेस का अगर कोई बिका नहीं होगा तो हमार को 40 के 40 में मैं अपने से योगे अमिताब से ना करूँगी अमिताब जी राजनीती में अमूमन हमने देखा है कि जो बाते लोग बताते नहीं है उनका body language बता जाता है सुक्विंदर सिंग सुकू को जम मैं सुन रही हूँ और बार कई दफा आमने दर्शिकों को सुन राया एक बात तो वो कह रहे है कि अगर कोई बिका नहीं होगा तो सरकार बज जाएगी मतलब सरकार के बारे में तो नहीं का तो उन्होंने कहा कि राजसवा सीट बज जानी है लेकिन आपको सुनके उन्हें क्या लग रहा है कि वाकर इस्तिती समाने है देखे क्रॉस वोटिंग तो हुई है और कितनी हुई है इसका अंदाजा लगेगा जब नतीजे सामने आ जाएंगे लेकिन बीजेपी का जहां तक सवाल है बीजेपी अभी मैं बता रहा हूँ बीजेपी अभी कोई डारेक्ट आक्शन डे टाइप ऐसा कोई कोई एलान नहीं कर रही है कि हम सीधे कोई कारवाई कर रहे है बीजेपी का एक ही रुक है रुकते हैं इंदार करते हैं नतीजों का बाकी जो भी ऑप्शन है मैंने पहले भी बोला एक बजट सत्र के जो प्रस्ताओं है वो गिर जाएंगे तो सरकार अलपत में आगी नहीं